आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इस चैनल में दी गई हुई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये जो वीडियो है, इसका जो टॉपिक है वो है Sadhana Kamakhya Tirth Rahasya भाग सात, PASHU BALI Ka Rahasya, बलि भोग। तो ये जो पशु बलि के बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, जो कि कामाख्या तीर्थ में होती है। इसके पहले के जो Kamakhya Tirth Rahasya के जो छह भाग बने हैं उनको देख लीजिएगा, वो प्लेलिस्ट में भी है। Kamakhya Tirth Rahasya के नाम से प्लेलिस्ट है, उसमें आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे जो भी Kamakhya Tirth Rahasya के बारे में है। इसका जो भाग एक है उसमें मैंने जो है मातृ योनि मंडल, नीलांचल पर्वत और उसमें जो मनोभाव गुफा है जिसमें कि मातृ योनि तीर्थ है उसके बारे में बताया है। और इसके जो भाग दो है Kamakhya Tirth Rahasya भाग दो में जो साधनाएं होती हैं वहाँ पे मातृ योनि की, योगिनी की और दस महाविद्या उनके बारे में बताया है। और Kamakhya Tirth Rahasya भाग तीन में बताया है जो वहाँ अम्बुबाची पर्व होता है, वो दिव्य माँ का जो रजस्वला पर्व है उसके बारे में बताया है और माँ का जो रक्त वस्त्र होता है उसके बारे में बताया है। और Kamakhya Tirth Rahasya भाग चार में कुमारी तीर्थ के बारे में बताया, जो कि कुमारी तीर्थ कामाख्या को कुमारी तीर्थ भी कम बोला जाता है और वहाँ पे कैसे कुमारी सेवा होती है उसके जो रहस्य हैं उनके बारे में बताया है। और काम, Kamakhya Tirth Rahasya भाग पाँच में लज्जा गौरी, सौभाग्य कुंड और भुवनेश्वरी मंदिर के बारे में बताया है। और Kamakhya Tirth Rahasya भाग छः में कामाख्या मंदिर और तांत्रिक ग्रंथ और उसके तांत्रिक सिद्धांत क्या हैं कामाख्या स्थान के और माता के, उसके बारे में बताया। उसी कंटिन्यूशन में यह है Kamakhya Tirth Rahasya भाग सात, पशु बलि का रहस्य और बलि भोग। तो ये बताना चाह रहा हूँ मैं कि जो मंदिर है वो गर्भगृह के सामने जो है, मैंने बताया था कि जो जो भी मतलब जहाँ मंदिर का जो आखिरी सिरा है, जहाँ पे कि जिसको कहते हैं कि जो जो उसके जितने भी पार्ट्स थे जो कि गर्भगृह से प्रारंभ करें, अगर वो उसको पूर्व में माने तो उसके बाद आएगा अंतराल आएगा, फिर कलंत आएगा, फिर भोग मंदिर आएगा, उसके बाद नट मंदिर आएगा। नट मंदिर के बाद में यानी नट मंदिर जो हो गया वो वेस्ट सिरा हो गया मंदिर का। उस नट मंदिर के बाद में एक स्थान है जहाँ पे पशु बलि नृत्य होती है। ये इम्पोर्टेंट बात है कि वहाँ पे जो भी पूजा माँ कामाख्या में शुरू होती है कामाख्या मंदिर में, वहाँ पे पशु बलि होना अनिवार्य है, पशु बलि वहाँ अवश्य होगी, ये इम्पोर्टेंट है। और दूसरा कि जो पशुओं में ये मान्यता है वहाँ पे कि जो मतलब कि जो फीमेल्स होंगी पशु, उनकी बलि नहीं होती, यानी मादा पशुओं की बलि नहीं होती है, नर पशुओं की ही बलि दी जाती है। और यहाँ पे जो बलि दी जाती है वो जानवर जो होते हैं मुख्य रूप से जो है उनकी भैंसे की, बकरे की, कबूतर की, मुर्गे की, या डक्स होती हैं, बतखें होती हैं, उनकी भी होती है। और भी जो भी कुछ पक्षी वगैरह होते हैं उनकी भी होती है। इस इस तरीके से वहाँ पे बलि होती है और श्रद्धालु जो हैं वहाँ पे बलि उसको करते हैं। अब ये प्रश्न उठना ज़रूर चाहिए कि मन में कि पशु बलि क्यों होती है वहाँ पे, इसका क्या कारण है कि पशु बलि वहाँ पे होती है। तो ये बड़ी रहस्य की बात है, बहुत कम लोगों को पता है कि ये पशु बलि का मतलब इसका कारण क्या है कि पशु बलि क्यों होती है। तो इसका जो कारण मैं आपको बता रहा हूँ वो ये है कि इसको समझने के लिए पशु बलि को ये समझना चाहिए कि जैसे कि कोई मनुष्य है और उसने अपने जीवन में बहुत खराब काम करे, बहुत लोगों को सताया, परेशान किया, अत्याचार किया, तो उसको क्या होता है कि वो मरने के बाद में उसको अगर दंड मिला तो उसको पशु योनि में डाल दिया जाता है, डाउनग्रेड कर दिया जाता है उसको मनुष्य योनि से पशु योनि में। जैसे कि कोई मान लीजिए कि कोई भी काम करे, इसमें अब मैं कर्मों की विवेचना नहीं करूँगा, लेकिन ये माने कि जो भी बहुत सारे गलत काम हो सकते हैं जिसकी वजह से उसको पशु योनि में डाल दिया गया, लेकिन उसके पास कुछ भी ऐसे अच्छे कर्म भी थे कि जिसकी वजह से कि मान लीजिए कि माता की इच्छा हुई कि उसको एक एक अवसर देना चाहिए पशु योनि से मुक्ति का, कि वापस वो मनुष्य योनि में पहुंच जाए, तो क्या होगा, उसके लिए क्या अवसर हो सकता है? क्योंकि अगर पशु योनि में एक बार चला गया तो पशु योनि से निकलने का, वापस मनुष्य योनि में जाने का रास्ता समझ लीजिए करीब करीब असंभव हो जाता है। लेकिन जब कोई उसका रास्ता नहीं है तो उसके लिए एक रास्ता ही निकाला गया पशु बलि का। उसमें यह है कि जो भी जानवर वहाँ पे जिसकी बलि वहाँ दी जाएगी, मान लीजिए ये चूँकि यह ध्यान रखिएगा ये गर्भगृह के ठीक सामने हो गई, जहाँ पे बलि होती है वो स्थान गर्भगृह के ठीक सामने हुआ, यानी माता के ठीक सामने हुआ।
तो जब वहाँ पे किसी भी पशु की बलि दी जाएगी और वो भी ऐसे तीर्थ स्थान जो कि कामाख्या जैसा स्थान है, जो कि जिसके बारे में मैंने इतने सारे वीडियो बनाए, सब दुनिया जानती है कि वो कितना मतलब शक्ति का बड़ा केंद्र है वो, माता की जागृत शक्ति है वो। तो उस जगह में यदि किसी पशु की बलि होती है तो जब उसकी जैसे ही बलि होती है तो उसकी पूरी जो आत्मा होती है वो खिंच के पूरा समझ लीजिए निकल के वो माता के पास में जैसे कहते हैं पहुंच जाती है और माता जो है उसको, जिसको, उसको उस दंड को समाप्त कर देती है कि वो पशु बलि, पशु योनि में रहे और उसको मुक्ति प्राप्त हो जाती है और वो मनुष्य योनि में कहीं ना कहीं पैदा हो जाता है। ये एक आउटलेट है समझ लीजिए कि पशु बलि की किसी भी पशु को मुक्त कर देना उस पशु योनि से और उसको नेक्स्ट बर्थ में उसको मनुष्य की योनि में पहुंचा देना, या माता जो भी चाहे उसको, मतलब वो हायर योनि, योनि में ही जाएगा वो, फिर वो पशु की योनि में नहीं जाएगा ये, तो उसके जो पशु योनि में जो उसको कष्ट हो रहा होगा उससे उसको मुक्ति मिल जाएगी। ये इसका मूल रहस्य है। इसमें दो बातें हैं। एक तो ये हो कि वो पशु बलि ऐसे स्थान पे होनी चाहिए कि जहाँ का जो देव, देवी हैं वो इतनी जागृत हो, इतनी शक्तिशाली हो, यानी वो स्थान इतना शक्तिशाली हो कि वो उस पशु की आत्मा को पशु योनि से मुक्ति करा दे और उसको मनुष्य योनि में डाल दे। वो इतनी ताकत होनी चाहिए। अगर वो ताकत नहीं है तो फिर वो पशु बलि का कोई महत्व नहीं है, फिर तो वो तो मांसाहार वाली बात हो जाएगी कि दुकानों में जो बकरे कट रहे हैं और जानवर कट रहे हैं उनका मांस खाया जा रहा है, वो तो वो वाली बात हो जाएगी। लेकिन वो वाली बात कामाख्या जैसे स्थान में नहीं है ये, क्योंकि वो कामाख्या स्थान इतना पावरफुल है, शक्तिशाली है वो, इस वजह से वहाँ पे उस पशु को पशु योनि से मुक्ति मिल जाती है। ये तो एक बात हुई। दूसरी बात क्या है कि अब अगर जिसने वो बलि करी उसका क्या होगा? क्या उसको दंड मिलेगा उस पशु को के प्रति हिंसा करने का? तो याद रखिए कि चूंकि उस व्यक्ति ने दो काम करे, एक तो पशु उस, उस पशु को पशु योनि से मुक्ति दिला दी, इसका उसको पुण्य भी मिलेगा। लेकिन चूंकि उस, उस पशु के साथ हिंसा हुई इसलिए उसके लिए उसको उसको दंड भी मिलेगा। लेकिन चूंकि उसने किसी पशु को पशु योनि से मुक्ति दिला दी, जो कितनी बड़ी त्रासदी में था, इतनी परेशानी में था वो, उस, उस पशु को हायर योनि में डाल दिया, मनुष्य योनि में डाल दिया या कहीं भी पहुंच गया वो, उसका वो व्यक्ति माध्यम बना, इसलिए उसको पुण्य भी मिलेगा और जो कि हिंसा करी उसलिए उसको पाप भी मिलेगा, उसका दंड भी मिलेगा। लेकिन जो कि पुण्य इसमें अधिक मिलेगा उसको।
तो इसलिए वो जो है, जो भी उसका कष्ट हुआ, जो हिंसा करने की वजह से जो उसको दंड मिलना था, वो काफ़ी कुछ उस, वो भी मिलेगा, लेकिन वो इतना अधिक उसको नहीं मिलेगा जितना कि उसको जो है पुण्य मिलेगा उसको। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हर आदमी जो है वहाँ जाए और ये सोचे कि नहीं मुझे पुण्य मिलेगा तो मैं जानवरों को कटवाता रहूँ, ये भी बात नहीं है। इसके लिए भी कुछ विशेष विधियाँ हैं। मतलब Sadhana के रूप में जब जो Sadhana करने वाले लोग होते हैं उनको जो है संकेत मिलते हैं कि अब तुम्हारा वक्त आ गया है, तुम पशु बलि करो। ये नहीं होता है कि किसी से सुना और वहाँ पे बस एक जानवर खरीदा, वहाँ पहुँच गया और जाके बलि करा दी। इस बारे में कुछ नहीं कहा सकता कि उनके, उनको कितना मतलब उनको माता की कृपा मिलेगी या नहीं मिलेगी, उसके बारे में कोई टिप्पणी नहीं करी जा सकती। लेकिन मैं वो वाली बात बता रहा हूँ जो कि सही बात है कि पशु बलि क्यों होती है, उससे क्या होता है और साथ साथ पशु बलि करने के लिए तैयारी क्या होती है। तो मैंने एक बात बताई कि जो Sadhana करने वाले लोग होते हैं उनको ये संकेत मिल जाते हैं, Sadhana में मिल जाएंगे कि हाँ अब जो है पशु बलि तुम कर सकते हो या तुमको करनी चाहिए, तब वो करते हैं। अपने मर्जी से जाके वहाँ पे पशु बलि नहीं करने लगते हैं। ये दोनों में बड़ा बड़ा अंतर है, ये समझ लीजिए। तो ये तो बात हो गई कि पशु बलि एक तरीके का वो एक आउटलेट समझ लीजिए कि जहाँ से कि एक किसी भी एक जो एक आत्मा अपने कर्मों से डाउनग्रेड होके पशु योनि में चली गई मनुष्य योनि से, और उसको वापस उसको मनुष्य योनि में पहुंचाना हो तो वो एक पशु बलि के रूप में एक माध्यम है जहाँ पे ऐसे जागृत स्थान में पशु बलि करी जाती है। तो उसकी आत्मा जो है, जो पशु की आत्मा जो है वो उसको माता जो है उसको एक तरीके से उसका दंड को मा, माफ़ कर देती हैं और वो उसको किसी हायर ऑर्डर में या अच्छी योनि में पहुंचा देती हैं। लेकिन उसके लिए Sadhana का रूट होता है। जो Sadhana करने वाले होते हैं उनके लिए पशु बलि है। वो Sadhana में भी उनको जब संकेत मिलेगा तभी करेंगे, कोई ज़रूरी नहीं हर एक साधक को मिले, ये भी आवश्यक नहीं, क्योंकि जो पशु वहाँ पे बलि के लिए आया इस प्रकार से, उसका भी कुछ ना कुछ तो भाग्य होगा कि उसका वक्त आ गया कि हाँ वो पशु बलि से मुक्ति पाए। उसके ऊपर कृपा क्यों करी जा रही है? क्योंकि उसका भी कुछ ऐसा अच्छा कर्म बचा होगा और उसको निकालने के लिए कोई ना कोई माध्यम बनेगा। वो माध्यम के लिए ही संकेत किसी न किसी को दिए जाते हैं कि हाँ पशु की बलि कर लो, तभी करी जाती है। ये तो एक बात हुई। दूसरा है कि वहाँ पे जो पशु बलि जब बताया कि डेली होती है, तो उस पशु बलि का जो मांस होता है, उस पशु बलि का जो मांस होता है उसका भोग भी माता को लगाया जाता है।
वो जो भोग होता है वो अगर जो लोग वहाँ पे अगर थोड़ा सा ध्यान दें तो दोपहर के समय में कुछ लोगों को मिल भी जाता है वो, अगर डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा होता है वहाँ पे तो मिल भी जाता है वो। तो उसमें जो जो पशु का जो भी उनका जो भोग लगता है उसमें पशु जो जिस बलि, जो पशु की बलि होती है उसमें उसका मांस रहता है। ये भी बलि भोग जो है वो माता को चढ़ता है। तो इसलिए वो जो भाग जो भी भोग चढ़ता है वो चूँकि उसमें मांस रहता है तो अगर किसी का मन जो मांसाहारी ना हो और उनका उनको उसको मांस खाने में वाला अच्छा ना लगता हो तो उनको उसको नहीं लेना चाहिए, क्योंकि लेके और फिर उसको अनादर करना वो अच्छी बात नहीं है। अगर उसको खाने की इच्छा नहीं कोई बात नहीं, लेकिन उसको लेके और फेंकना ये सब नहीं करना चाहिए उसको। ये इम्पोर्टेंट बात है। जो लोग जानते हैं उसको उसको आदर से लेते हैं और उसको भोग करते भी हैं वो। जो बाकी जो मांस वगैरह होता है वो जो जो बलि चढ़ाने वाले लोग होते हैं वो अपने साथ ले जाते हैं, या वहाँ पे जिसको भी वो देना चाहें उसको दे सकते हैं वो, ये उनकी इच्छा पे रहता है। तो पशु बलि जो है वो का रहस्य है, ये बड़ा इम्पोर्टेंट बात है, लेकिन इस साधना जगत का एक रहस्य है, ये बात आप समझ लीजिएगा। ये ये एक्सक्लूसिवली फॉर साधक हैं, उनके लिए है, लेकिन ये एक तरीके की क्या होता है कि वो परंपरा सी बन जाती है वो, कि जिसके बारे में पता नहीं भी होता है फिर लोग उसको करने लग जाते हैं। अब उसका उनको कितना फल मिल रहा होगा या उनको क्या मिलेगा, ये इस बारे में मैं यहाँ पे चर्चा नहीं करूँगा, वो इस, इस मतलब विषय से बाहर की बात हो जाएगी। तो ये टोटल में जो कामाख्या तीर्थ में पशु बलि है जो उसका एक रहस्य है। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।